दोस्तों, आज जो कहानी आप सुनने वाले हैं वो एक छोटी थ्रिलर कहानी है। इस सीरीज़ में आप पहले भी कई बेहतरीन कहानियाँ सुन चुके हैं। आज की कहानी के राइटर हैं ई फिलिप्स ओपनहाइम और कहानी का नाम है Terhavan Patta. तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी। अपने दोस्तों के छोटे से गुट के साथ sir Jasper Slane Lavender Club के डाइनिंग रूम से बाहर निकले। वो एक बढ़िया डिनर के बाद ब्रिज की एक बाजी खेलने के लिए ब्रिज हॉल में जाने के लिए सीढ़ियों पर कदम रख ही रहे थे कि हॉल में रखे फ़ोन को सुनता हुआ वेटर बोला, मिस्टर जैस्पर, एक मिनट, ये फ़ोन आपके लिए ही है। स्लेन को रात के इस वक्त आए फ़ोन पर हैरानी हुई। उसने बैरे से पूछा, किसका फ़ोन है? उन्होंने अपना नाम नहीं बताया सर, लेकिन मेरे ख्याल से ये लॉर्ड मैकिंघम की आवाज़ है। वो कह रहे हैं कि ये ज़रूरी मामला है। जैस्पर स्लेन ने अपने साथियों से माफ़ी मांगी और टेलीफोन का चोगा कान से लगा लिया। उसने कहा, क्या बात है मिस्टर मैकिंघम, इस वक्त कैसे फ़ोन किया? दूसरी तरफ से थोड़ी नर्वस आवाज़ में लॉर्ड मैकिंघम ने कहा, स्लेन, क्या तुम इस वक्त कुछ खास काम कर रहे हो? हाँ, मैं ब्रिज खेलने जा रहा था। हाँ, हम भी यही करने जा रहे थे, लेकिन भाग्य को कुछ और ही मंजूर था। क्या तुम यहाँ आ सकते हो प्लीज़, अभी? Number six A Cunningham mansion, तुम जानते ही हो। स्लेन ने पूछा, मतलब एकदम अभी या थोड़ी देर बाद भी चलेगा? नहीं जैस्पर, मेरे कहने का मतलब है एकदम अभी। सबसे पहले जो भी टैक्सी मिले उसे पकड़कर आ जाओ। कुछ ऐसा हो गया है कि हम समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या हुआ और कैसे हुआ। मेरे ख्याल से तुम हमारी हेल्प कर सकते हो। मुझे अफसोस है कि मैंने तुम्हें इस वक्त परेशान किया, लेकिन मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है। ठीक है, मैं पहुंचता हूँ, स्लेन ने कहा और रिसीवर रख दिया। फिर उसने अपना हैट और कोट पहना और फुर्ती से क्लब से बाहर निकल गया। बाहर से उसने टैक्सी ली, जिसने चंद ही मिनटों में उसे कनिंघम मैंशन पहुंचा दिया। जिस बिल्डिंग में ये फ्लैट था वो आसपास की इमारतों से थोड़ा छोटा था। इस बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर दुकानें थीं, फर्स्ट फ्लोर पर अलग अलग कंपनियों के ऑफिस थे, दूसरी मंजिल पर फ्लैट था जिसमें किराएदार था और पूरी तीसरी मंजिल पर कुंवारे लॉर्ड मैकिंघम की रिहाइश थी। इस मंजिल पर कमरे कुछ कम थे और छत भी थी। बिल्डिंग में दाखिल होते ही स्लेन को एक अजीब सा रहस्यमय माहौल का एहसास हुआ। स्लेन ने नीचे मिले लोगों से कुछ नहीं पूछा और लिफ्ट से सीधे तीसरी मंजिल पर पहुंच गया। उसके फ्लैट में प्रवेश करते ही बावर्ची ने स्लेन का कोट और हैट अपने हाथ में ले लिया और स्लेन को लाइब्रेरी में पहुंचा दिया। वहां मौजूद लंबे, दुबले पतले और माथे की तरफ से गंजे हो रहे लॉर्ड मैकिंघम उसका स्वागत करने के लिए अपनी कुर्सी से खड़े हो गए। वो एक ताश खेलने वाली टेबल के पास लगी कुर्सी पर बैठे थे। उनके अगल बगल तीन कुर्सियां थीं। दो पर दो दूसरे लोग भी बैठे हुए थे, लेकिन तीसरी कुर्सी खाली थी। जैस्पर स्लेन का अभिवादन करते हुए लॉर्ड ने कहा, तुमने बहुत अच्छा किया स्लेन, जो तुम जल्दी यहाँ चले आए। मेरे ख्याल से इन दोनों लोगों को तो तुम जानते ही हो। स्लेन ने हाँ में सिर हिलाया और उन दोनों लोगों का अभिवादन किया।
उनमें से एक विदेश विभाग के ऑफिसर थे गोरिंग ब्रेट। दूसरे सज्जन जो थे वो थे सर मार्टिन फिलिप्स, जो कि एक सांसद होने के साथ साथ कई कंपनियों के डायरेक्टर और फाइनेंस एक्सपर्ट भी थे। कमरे में दाखिल होते ही स्लेन को चौथी और खाली कुर्सी अजीब रहस्यमयी सी लगी थी। एक तरह से वो खाली कुर्सी अलग से ही खटक रही थी। उसने पूछा, आप लोग क्या खेल रहे थे? गला काटबाजी? मैकिंगम ने जवाब दिया, हमें डर है कि ये खेल असलियत में ही कोई ना कर गया हो। हम लोग करीब 45 मिनट पहले डिनर के बाद यहाँ ब्रिज खेलने के लिए इकट्ठे हुए थे। हमारा चौथा साथी था रॉनी कार्टराइट। तुम उसे भी जानते हो ना? स्लेन ने सहमति में सिर हिलाया। मकिंघम ने कहना जारी रखा, रॉनी ही पत्ते बांट रहा था। जैसे ही पत्ते पूरे बटे, तभी मेरा बावर्ची टॉमसन रॉनी के पास आया और उसने उससे कहा कि उसके लिए फ़ोन आया है। तुम तो जानते ही हो फ़ोन बगल वाले कमरे में है। रॉनी फ़ोन सुनने बगल के कमरे में चला गया। उसके पत्ते भी उसके हाथ में ही थे। फिर कुछ देर तक तो हमने इंतज़ार किया, लेकिन जब दस मिनट से भी ज़्यादा हो गए तो हम बगल वाले कमरे में गए। टेलीफोन के बगल में टेबल पर ही रॉनी के पत्ते पड़े हुए थे, लेकिन उसका खुद कहीं अता पता नहीं था। कमरे का मेन दरवाज़ा खुला हुआ था। मैंने टॉमसन को बुलाने के लिए घंटी बजाई। वो भी नहीं जानता था कि रॉनी कार्टराइट कहाँ गया है। हमने पूरे फ्लैट का चप्पा चप्पा छान मारा, लेकिन उसका कहीं भी अता पता नहीं चला। फिर मैं नीचे बिल्डिंग के मुख्य चौकीदार के ऑफिस में भी गया। उसने मुझे बताया कि वो करीब तीन घंटे से अपने ऑफिस में है और इस बात के लिए पक्की तरह से निश्चित है कि तीन घंटे से बिल्डिंग में ना तो कोई आया और ना ही कोई बिल्डिंग से बाहर निकला है। लेकिन उसके बाद भी रॉनी कार्टराइट गायब है। मुस्कुराते हुए स्लेन ने जवाब दिया, अरे चिंता मत करिए, वो ज़्यादा दूर नहीं गया होगा। मैकिंघम ने जवाब दिया, हाँ अगर वाकई ऐसा हो तो इससे हमारा काम थोड़ा आसान रहेगा। हमने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम इस इलाके को अच्छी तरह से जानते हो। तुम ज़रूर उसे ढूंढ पाओगे। और तुम इस बिल्डिंग को भी अच्छी तरह से जानते हो स्लेन। बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर दुकानें हैं। वो सभी शाम सात बजे से ही बंद हैं। फर्स्ट फ्लोर पर बने ऑफिस भी सात बजे तक बंद हो चुके थे। बिल्डिंग के चौकीदार ने भी इस बात की ताकीद की है, क्योंकि ये उसकी ड्यूटी है कि वो हर बंद दुकान और ऑफिस को चेक करे कि कहीं कोई गलती से खुली तो नहीं रह गई है। दूसरे फ्लोर पर रशियन पोलैंड मूल की एक रईस राजकुमारी रहती हैं, जिनका नाम है मैट जीविल। वो हाई सोसाइटी की एक बहुत ही आदरणीय टाइप की औरत है। यहाँ तक कि बकिंघम पैलेस तक से उनके पास फ़ोन आता है। वो एक किराएदार हैं और एक उनके ऊपर की मंजिल पर मैं किराएदार हूँ। स्लेन ने सवाल किया, क्या रॉनी कार्टराइट राजकुमारी को जानता है? नहीं, वो उनको नहीं जानता स्लेन, क्योंकि जब वो यहाँ पिछली बार आया था तो उसने बड़ी ही उत्सुकता से पूछा था कि ये औरत कौन है। अब हालत ये है कि इस बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर और फर्स्ट फ्लोर पर कोई नहीं है। उसके ऊपर की दो मंजिलों पर दो फ्लैट खुले हैं और यहाँ तीसरी मंजिल से एक आदमी गायब हो गया है। जहाँ तक राजकुमारी का सवाल है, वो एक शांतिपूर्ण ज़िंदगी बिता रही हैं और शाम को अपने घर से कम ही बाहर निकलती हैं।
जैस्पर स्लेन ने कहा, ठीक है, मैं एक मिनट में अपना काम शुरू करता हूँ। मैं सारे घटनाक्रम को एक बार फिर से दोहराना चाहता हूँ। स्लेन रोनी वाली खाली कुर्सी पर बैठ गया। फिर एक सिगरेट सुलगाकर वो ठीक उसी तरह उठा, जैसे टॉमसन के कहने पर रोनी के उठने के बारे में उसके दोस्तों ने बताया था। फिर वो ताश वाले कमरे से निकलकर उस कमरे में पहुँचा जहाँ रोनी पहुँचा था। फ़ोन वाले कमरे में पहुंचकर उसने गौर से उस टेबल को देखा जहाँ फ़ोन रखा था। फ़ोन के बगल में ही ताश के पत्ते रखे थे। लगता था रोनी ने फ़ोन पर बात करते समय बेध्यानी में वो पत्ते वहाँ रख दिए थे। उसने तितर बितर पत्तों को ध्यान से देखा। वो बारह पत्ते थे, जबकि होने चाहिए थे तेरह। उसने तेरहवें पत्ते को ढूँढने के लिए टेबल पर, उसके नीचे, यहाँ तक कि कारपेट को हटाकर भी देखा, लेकिन तेरहवां पत्ता उसे कहीं नज़र नहीं आया। उसने लटक रहे चोगे को उठाकर हेलो हेलो भी कहा, लेकिन इतनी देर बाद तक किसी के फ़ोन लाइन पर बने रहने का कोई सवाल ही नहीं था। फ़ोन कट चुका था। अच्छा टॉमसन, ये बताओ, क्या ये वही फ़ोन है जिस पर रोनी ने बात की थी? जी हाँ, इस फ्लैट में बस एक यही फ़ोन है और इसका एक एक्सटेंशन लॉर्ड मकिंघम के बेडरूम में है। तब स्लेन ने टॉमसन से कहा कि वो बेडरूम में जाकर देखे कि एक्सटेंशन वाला फ़ोन काम कर रहा है या नहीं। एक मिनट बाद ही आकर टॉमसन ने बताया कि फ़ोन डेड है। स्लेन ने कहा, फ़ोन के साथ जानबूझकर गड़बड़ी की गई है। तो फिर मकिंघम ने मुझे कहाँ से फ़ोन किया था? टॉमसन ने बताया, फ़ोन खराब है, इसका पता तो हमें अभी चला है सर, लेकिन मकिंघम ने आपको फ़ोन चौकीदार के ऑफ़िस से किया था, जब वो उसे पूछताछ के लिए नीचे गए थे। अच्छा टॉमसन, क्या तुमने सुना था कि रोनी कार्टराइट क्या बात कर रहा था फ़ोन पर? जी नहीं सर, मैंने बस उनकी आवाज़ सुनी थी, लेकिन वो क्या बात कर रहे थे इस पर मैंने ध्यान नहीं दिया था। क्या रोनी कुछ परेशान लग रहा था? इसका जवाब तो मैं नहीं दे सकता सर, क्योंकि मैं साफ़ सफ़ाई के काम में लगा हुआ था। मैकिंघम ने मुझसे कहा था कि ड्रिंक्स लाइब्रेरी में ही पहुंचा दूँ। अच्छा रोनी का कोट और हैट कहाँ पर है? वो यहीं है सर, और यही हैरानी की बात है कि इनके बिना वो बाहर कैसे चले गए, क्योंकि आज एक अंधेरी और ठंडी रात है और खूब बर्फ़ भी पड़ रही है। स्लेन बदबुदाया, ऐसी हालत में कोई भी बाहर नहीं जा सकता। रोनी कार्टराइट इसी बिल्डिंग में है, बस हमें उसे ढूंढ निकालना है। ये कहते हुए स्लेन ने फिर से लाइब्रेरी में प्रवेश किया। तीनों लोगों ने इकट्ठे पूछा, क्या हुआ, कुछ पता चला? स्लेन ने बताया, आप सब ठीक कह रहे हैं, रोनी बड़े ही नाटकीय ढंग से गायब हो गया है। उसका हैट और कोट हॉल में है, उसके पत्ते टेबल पर बिखरे पड़े हैं और आपका फ़ोन डेड हो चुका है। तो अब मेरा सुझाव है कि आप सभी इस फ्लैट और छत का चप्पा चप्पा एक बार फिर से छान मारें। इस बीच मैं नीचे बिल्डिंग के चौकीदार से मिलकर आता हूँ। इसके बाद अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं राजकुमारी से भी मिलने जाऊँगा। बिल्डिंग के चौकीदार से मिलकर स्लेन को अंदाज़ा हो गया कि उसके बयान पर शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है। वो एक लंबा घुंघराले बालों वाला फौज का पूर्व सार्जेंट था।
बहादुरी के लिए कई मेडल्स जीत चुके सार्जेंट ने स्लेन को बड़े ही दृढ़ता से और दो टूक शब्दों में बता दिया कि पिछले तीन घंटों में बिल्डिंग से ना तो कोई निकला है और ना ही आया है, सिवाय जैस्पर स्लेन के खुद के। लेफ्टमैन ने भी बता दिया था कि वो आखिरी तीन उन्हीं लोगों को करीब तीन घंटे पहले ऊपर ले गया था, जो लॉर्ड मैकिंघम की पार्टी में गए थे और जिनमें से एक इस टाइम लापता है। इसके बाद वो सिवाय जैस्पर स्लेन को ऊपर पहुंचाने के अलावा न तो किसी को नीचे लाया है और ना ही ऊपर ले गया है। इनके अलावा बस एक बार वो लॉर्ड मैकिंघम को नीचे ले गया था, जब वो सार्जेंट से पूछताछ के लिए नीचे गए थे और उसके बाद वो उन्हें ऊपर छोड़कर आया था। बिल्डिंग के चौकीदार के साथ स्लेन ने ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर पर बनी दुकानों और ऑफिसों का भी बारीकी से मुआयना किया। उसको हर एक दरवाज़ा बंद मिला। कहीं से ना तो कोई रोशनी की झलक आ रही थी, ना ही किसी तरह की आवाज़ या आहट। उसने एक एक दरवाजे पर लगे हर ताले को खींच खींच कर भी देखा, लेकिन सब बंद थे। उसने सार्जेंट से पूछा, ये दुकानों और ऑफिसों के लोग कैसे हैं? क्या सभी इज्जतदार लोग हैं या कभी किसी की शिकायत वगैरह भी मिलती है? सार्जेंट ने जवाब दिया, अगर ये लोग अच्छे इंसान नहीं होते तो यहाँ दुकान या ऑफिस पा ही नहीं सकते थे। ये वकील हबल का ऑफिस है। मैंने उनको आज शाम को जल्दी ही जाते देखा था। उनके ऑफिस में काम करने वाले तीनों क्लर्क भी छः बजे तक जा चुके थे। एक ऑफिस अमेरिकी फिल्म एजेंट मिस्टर सिम्पसन का है। वो यहाँ तीन साल से हैं। वो और उनकी लेडी टाइपिस्ट भी यहाँ से सात बजे इकट्ठे ही निकले थे। इनके अलावा एक और वकील साइलस और दूसरे कुछ लोगों का भी ऑफिस यहाँ है, लेकिन आज तक किसी की कोई शिकायत नहीं आई है। स्लेन बुदबुदाया, इसका मतलब ये हुआ कि इस बिल्डिंग में इस समय सिर्फ दो ही फ्लैट खुले हुए हैं, एक लॉर्ड मैकिंघम का और दूसरा राजकुमारी मेडजीविल का। अच्छा, क्या तुम मुझे राजकुमारी के बारे में कुछ बता सकते हो सार्जेंट? सार्जेंट ने बताया, वो एक विधवा औरत हैं सर। वो रूस के किसी राजघराने से जुड़ी हैं, बाहर कम ही निकलती हैं। हाँ, उनसे मिलने के लिए काफ़ी लोग अक्सर आते रहते हैं। उनके परिवार में उनकी प्राइवेट सेक्रेटरी है जो एक लड़की है। उसके अलावा तीन पुरुष नौकर भी हैं। खास बात यह है कि वो आम रशियन लोगों की तरह गरीब नहीं हैं। वो अक्सर अपने दोस्तों को पार्टी देती हैं जिसमें महंगी शराब परोसी जाती है, अच्छे रेस्टोरेंट से मंगाया गया खाना परोसा जाता है। उनके पास दो कारें हैं और शहर के अच्छे दर्जी उनके यहाँ आकर उनके कपड़ों का नाप लेते हैं। बातें करते हुए वो सार्जेंट के कमरे तक आ गए थे। स्लेन ने एक पाउंड का नोट उसके हाथ में सरकाते हुए कहा, बहुत बहुत शुक्रिया। तुम्हारी बातों से मैं किसी नतीजे पर तो नहीं पहुंचा, लेकिन फिर भी काफ़ी जानकारी मुझे मिल गई है। लेकिन सर, मैंने तो कुछ सवालों के ही जवाब दिए हैं, उनके लिए ये रकम बहुत ज़्यादा है, सार्जेंट ने कहा।
स्लेन मुस्कुराया और बोला, कोई बात नहीं, अगर तुमको ये ज़्यादा लगता है तो एक आखिरी सवाल का जवाब और दे दो और हिसाब बराबर समझ लेना। और मेरा आखिरी सवाल ये है कि तुम्हारे फ़ोन के तार किसने काटे हैं? ये सुनकर सार्जेंट तेज़ी से पीछे घूमा और टेलीफोन के कटे तार देखकर उसका मुंह आश्चर्य से खुला रह गया। उसने हकलाते हुए कहा, मैं कसम खाता हूं सर, अभी तक तो ये एकदम ठीक था। स्लेन ने कहा, हाँ मैं जानता हूँ, पौने नौ बजे लॉर्ड मैकिंघम ने मुझे इसी फ़ोन से फ़ोन किया था। ज़रा याद करो, उसके बाद इस कमरे में कौन आ सकता है? हैरानी से फटी आंखों से कटे हुए तार को देखते हुए सार्जेंट ने कहा, यहाँ कोई आया या नहीं गया है सर, यहाँ सिर्फ मैं हूँ या फिर लिफ्टमैन विलियम आया था। इसके अलावा राजकुमारी की एक नौकरानी ज़रूर बाहर निकली थी अपने दोनों कुत्तों को घुमाने के लिए, लेकिन ये तो उसका रोज़ का कार्यक्रम है। उनका एक नौकर नीचे सिगरेट पीने भी आया था और सिगरेट पीने के बाद वो नौकरानी का इंतज़ार करता रहा। उसके अलावा मुझे याद नहीं आता कि यहाँ कोई भी आया या गया। स्लेन ने कहा, अच्छा ठीक है, चलो छोड़ो इसे। इसका मतलब ये हुआ कि फ़ोन किसने काटा इसका किसी को पता नहीं। ये तो इस किस्से का एक रहस्यमय हिस्सा हो गया। लेकिन तुम मुझे काफ़ी समझदार इंसान लगते हो। ज़रा अंदाज़ा लगाकर बताओ, तुम्हारे ख्याल से रोनी कहाँ गायब हो सकता है? सार्जेंट ने जवाब दिया, हो सकता है वो किसी खुली खिड़की से नीचे कूद गए हों। हालांकि अगर उन्होंने ऐसा किया है तो इसका कारण क्या हो सकता है ये मेरी समझ में नहीं आ रहा। लेकिन इसके अलावा उनके गायब होने का दूसरा और कोई रास्ता हो ही नहीं सकता। या फिर ये भी हो सकता है कि वो राजकुमारी के दोस्त हों, उनका फ़ोन सुनकर वो वहाँ पहुँचे हों और वहाँ अचानक उनकी तबीयत खराब हो गई हो। स्लेन ने सहमति में सिर हिलाया। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। वैसे अभी तुम यहीं रहोगे ना? जी हाँ सर, जब तक आप नहीं जाते तब तक मैं यहीं रहूँगा। स्लेन फिर से तीसरी मंजिल पर पहुंच गया, लेकिन इससे पहले वो सार्जेंट को ये ताकीद कर गया था कि किसी के भी आने जाने की उसे फ़ौरन इत्तला दे दी जाए। तीसरी मंजिल वाले फ्लैट में लॉर्ड और उनके दोनों मित्र बेसब्री से उसका इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने कहा, हमने फ्लैट और छत का चप्पा चप्पा छान मारा है, पीछे गली में भी टॉर्च जलाकर झांक लिया है। टॉमसन गैराज तक देख कर आया है, लेकिन रोनी का कहीं आता पता नहीं है। क्या तुम्हें कुछ पता चला? स्लेन ने जवाब दिया, बिल्कुल भी नहीं। अब मैं राजकुमारी के फ्लैट में जाऊंगा। वो फ्लैट ही हमारी आखिरी उम्मीद है, लेकिन इससे पहले मैं एक ड्रिंक लूँगा। आखिर रात ग्यारह बजे किसी महिला के फ्लैट में जाने से पहले दिमाग थोड़ा फ्रेश तो रहना ही चाहिए, और फिर आज सर्दी भी काफ़ी है। टॉमसन तुरंत ही स्लेन को सोडा और विस्की सर्व कर गया।
उसे लेकर स्लेन आराम कुर्सी पर लुढ़क गया। सिप करते हुए उसने पूछा, रोनी किसी तरह की मुसीबत में तो नहीं था? उसने इस तरह की कोई बात तो कभी नहीं की थी? मैकिंघम ने दृढ़ता से जवाब दिया, बिल्कुल भी नहीं। उसकी नौकरी भी अच्छी चल रही है और उसे किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है। फैमिली लाइफ में भी कोई परेशानी नहीं है। वो और उसकी प्यारी बीवी दोनों एक दूसरे के प्रति पूरी तरह से समर्पित हैं। स्लेन ने एक और पैग लेते हुए कहा, इसका मतलब अब हमारी आखिरी मंजिल इससे नीचे वाला फ्लैट है। उसने अपना पैग खत्म किया और ये सोचते हुए कि उसका मामला यहीं पर हल होना चाहिए, वो राजकुमारी के फ्लैट के दरवाजे पर पहुँच गया। बेल बजाने पर तुरंत ही अच्छी वर्दी में सजा एक नौकर दरवाजे पर हाजिर हुआ। इस वक्त किसी अजनबी को सामने देखकर उसकी आँखों में हैरानी नजर आई। स्लेन ने आदर से पूछा, क्या राजकुमारी जी घर पर हैं? इस सवाल पर नौकर को और भी आश्चर्य हुआ। उसने जवाब दिया, जी हाँ, हर हाइनेस घर पर ही हैं, लेकिन बिना अपॉइंटमेंट के वो किसी से नहीं मिलती। क्या आपने उनसे मिलने का टाइम लिया हुआ है? नहीं, मैंने टाइम तो नहीं लिया है, लेकिन मुझे उनसे बहुत ज़रूरी काम है। पूछ कर आओ कि क्या वो कुछ मिनटों के लिए मुझसे मिल सकती हैं। ये कहते हुए स्लेन ने अपना कार्ड नौकर को दे दिया, जिसे लेकर वो अंदर चला गया। चंद मिनटों में ही वो लौट कर आया और उसने कहा, इधर से आ जाइए सर। नौकर के पीछे पीछे स्लेन एक भव्य ढंग से सजे हुए कमरे में पहुँच गया। वहाँ महँगे पर्दे लगे हुए थे, आलीशान सोफे पड़े थे और ज़रूरत से ज़्यादा गर्म कमरे में कमरे की भव्यता से मेल खाती हुई एक बहुत ही भव्य महिला बैठी हुई थी। उनके कुछ काले कुछ सफ़ेद बाल माथे पर बिखरे हुए थे। गोरे रंग की राजकुमारी ने काले रंग के सादे लेकिन महँगे कपड़े पहने हुए थे और उनके गले, कान और हाथ में काफ़ी खूबसूरत गहने थे। उनकी कुर्सी के पास ही एक दूसरी कुर्सी पर एक दूसरी युवती बैठी हुई थी। वो उनकी सेक्रेटरी थी। सेक्रेटरी के हाथ में एक किताब थी जो वो शायद राजकुमारी को पढ़कर सुना रही थी। दोनों की उत्सुकता भरी सवालिया नज़रें जैस्पर स्लेन पर ही टिकी थीं। स्लेन ने अनुनय भरे स्वर में कहा, माफ़ कीजिएगा राजकुमारी जी, इस वक्त आपको डिस्टर्ब करने का मुझे बहुत अफसोस है। मैं अपनी गलती के लिए माफ़ी चाहते हुए जल्द से जल्द आपको सब कुछ बताना और कुछ पूछने की इजाज़त चाहता हूँ। बड़ी ही मीठी आवाज़ में मुस्कुराते हुए राजकुमारी ने कहा, आप आराम से बैठिए और ये मत समझिए कि आपने हमें डिस्टर्ब किया है। ये मेरी सेक्रेटरी है और मेरा ख्याल है कि इसके यहाँ रहने से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आप बताइए कि आप क्या कहना चाहते हैं। स्लेन ने रॉनी कार्टराइट के गायब हो जाने का पूरा किस्सा बयान कर दिया, जिसे सुनकर राजकुमारी ने आश्चर्य से सिर हिलाते हुए कहा, ये तो बड़ी ही रहस्यमय बात है, बेहद हैरत अंगेज। जी हाँ हर हाइनेस, वाकई चक्कर में डाल देने वाली घटना है ये। ये कहते हुए स्लेन ने कुछ सूजे मुँह वाली सेक्रेटरी की तरफ देखा, जो स्लेन की बातें सुन तो रही थी लेकिन उसमें ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखा रही थी।
कार्टराइट इस बिल्डिंग से कहीं बाहर नहीं गया है हर हाइनेस, लेकिन ताज्जुब की बात है कि फिर वो है कहाँ। हमने आपके फ्लैट वाले हिस्से को छोड़कर इस बिल्डिंग की एक एक इंच जगह को छान मारा है, नीचे की दुकानों और ऑफिसों को भी, और अब सिर्फ आपका ही फ्लैट बचा हुआ है। मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप अपने किसी नौकर के साथ हमें इस फ्लैट की भी तलाशी लेने की इजाज़त दे दें। राजकुमारी के माथे पर आश्चर्य और गुस्से से बल पड़ गए, लेकिन तुरंत ही उनके चेहरे पर मुस्कान भी आ गई। उन्होंने कहा, लेकिन मिस्टर जैस्पर, मुझे तो ये बहुत ही अविश्वसनीय सा लग रहा है। मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आज की शाम कोई भी व्यक्ति मेरे घर में नहीं आया है, और मैं इसलिए इतने यकीन से कह रही हूँ कि मैं आज शाम एक मिनट के लिए भी अपने घर से नहीं निकली हूँ। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि मैं अपने घनिष्ठ दोस्तों के अलावा किसी से भी घर पर नहीं मिलती, और ये सज्जन मिस्टर कार्टराइट, जिनको मैं जानती तक नहीं, उनके लिए आपने ये कैसे सोच लिया कि वो मेरे फ्लैट में हो सकते हैं? देखिए राजकुमारी जी, जिस तरह से ये बात आपको हैरानी भरी लग रही है, उसी तरह से हमें भी इसके ऊपर यकीन नहीं है। लेकिन आप प्लीज़ हमारी बात को भी समझने की कोशिश कीजिए। अब ये तो नहीं हो सकता ना कि कोई जीता जागता इंसान हवा में घुलकर गायब हो जाए। हमने ये पूरी इमारत छान मारी है। अब हमारा बस यही सुझाव है कि बिल्डिंग का ये हिस्सा भी देख लिया जाए जहां आप रहती हैं। राजकुमारी ने एक बार फिर से जैस्पर का कार्ड देखा और कहा, सर जैस्पर, मुझे लगता है कि मैंने ये नाम कहीं सुना है। हालांकि मेरे परिचितों की संख्या ज़्यादा नहीं है, लेकिन पता नहीं क्यों आपका नाम मुझे जाना पहचाना लग रहा है। आप शायद राइटर हैं? जी नहीं, मैंने अपराध पर कुछ लेख लिखे ज़रूर हैं, लेकिन मैं कोई बड़ा राइटर नहीं हूँ। मैं काउंटेस मोंटानी जी को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि वो आपकी बहुत अच्छी दोस्त हैं। ये सुनकर राजकुमारी मेडजीविल ने कहा, अच्छा ओल्गा, हाँ हाँ, वो मेरी अच्छी दोस्त है। ठीक है मिस्टर जैस्पर, आप जो चाहते हैं कर लीजिए, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। फिर उन्होंने अपनी सेक्रेटरी से कहा, एना, घंटी बजाकर ग्रैबलिंग को बुलाओ और सर जैस्पर के साथ भेज दो। स्लेन ने उठते हुए आदर के साथ राजकुमारी का हाथ थपथपाया और बोला, मैं आपका बहुत एहसानमंद हूँ। लॉर्ड मैकिंघम भी आपका ये एहसान हमेशा याद रखेंगे। मैं आपसे वादा करता हूँ कि हम अपना काम कम से कम समय में बिना आपको कोई तकलीफ पहुंचाए पूरा कर लेंगे। जवाब में राजकुमारी ने मुस्कुराकर कहा, जहां तक मुझे लगता है मेरे इस छोटे से फ्लैट में आपको अपनी दिलचस्पी की चीज़ें कम ही मिलेंगी। आप पूरी तरह से तलाशी ले लें और जाने से पहले मुझसे मिलकर ज़रूर जाएं। अगले ही पल ग्रैबलिंग वहां हाजिर हो गया। ये वो नौकर नहीं था जिसने स्लेन के लिए दरवाज़ा खोला था।
लेकिन जर्मन या रूसी मूल का ये नौकर सिखाया पढ़ाया और काफ़ी वफादार टाइप का था। राजकुमारी ने उसे सब समझा दिया कि उसे क्या करना है, लेकिन उसके पत्थर की तरह के चेहरे पर कोई भी भाव नजर नहीं आया। उसने सिर झुकाकर स्लेन से कहा, मेरे पीछे आइए श्रीमान। ग्रैबलिंग की चुभती निगाहों के साय में जैस्पर स्लेन ने फ्लैट की तलाशी शुरू की। राजकुमारी का सोने का कमरा और श्रृंगार का कमरा उनके स्तर और सुरुचि के हिसाब से ही सजा हुआ था। दोनों ही कमरों में शानदार पलंग, पुरानी कलाकृतियां, चित्र, मूर्तियां वगैरह सजे हुए थे। उनको देखकर निश्चित तौर पर कहा जा सकता था कि वहां अरसे से किसी पुरुष का प्रवेश नहीं हुआ था। सेक्रेटरी एना का कमरा भी बिल्कुल वैसा ही था जैसा एक नौकरानी या उसके लेवल के किसी इंसान का हो सकता है। उसके कमरे में लोहे का एक सादा सा पलंग पड़ा था जिस पर उतना ही साधारण बिस्तर बिछा हुआ था, लेकिन उसके कमरे में एक होल्डॉल में बंद नया बिस्तर भी था और कुछ महंगी कलाकृतियां भी थीं, जिनके वहां होने पर स्लेन को हैरानी तो हुई, लेकिन वो कुछ बोला नहीं। नौकर ग्रैबलिंग उसे एक एक दराज तक खोलकर दिखा रहा था। तलाशी पूरी होने के बाद उसने बड़े ही अदब से कहा, मैं आपको यहाँ की एक एक इंच जगह दिखा चुका हूँ सर, अब कुछ भी बाकी नहीं बचा है। उसके हाथ में एक पाउंड का नोट दबाते हुए स्लेन ने कहा, माफ़ करना, मैंने तुम सबको परेशान किया। नोट को जेब में सरकाते हुए ग्रैबलिंग ने उस कमरे का दरवाज़ा खोल दिया जहां राजकुमारी मौजूद थीं। स्लेन को देखकर उन्होंने हंसते हुए पूछा, तो आपको आपके दोस्त नहीं मिले? आप ये उम्मीद कर रहे थे कि मैंने उनको अपने यहाँ किसी दराज या पलंग में छुपा रखा है। चेहरे पर खेद का भाव लाते हुए स्लेन ने इन सारी तकलीफों के लिए राजकुमारी से माफ़ी मांगी और कहा, मेरे दोस्त कार्टराइट के नसीब इतने अच्छे कहाँ कि वो आपकी संगत पा सके। मैं एक बार फिर से आपसे माफ़ी चाहते हुए जाने की इजाज़त चाहता हूँ। राजकुमारी ने अपना हाथ ऊपर किया, जिसे बड़े ही आदर के साथ स्लेन ने चूम लिया। उन्होंने जाते हुए स्लेन से कहा, मिस्टर जैस्पर, फिर कभी ज़रूर मिलने आइएगा। कम से कम आपके दोस्त के साथ क्या हुआ ये बताने तो ज़रूर ही आइएगा। स्लेन ने जवाब दिया, आपको इतनी तकलीफ़ देने के बाद ये तो मेरी ड्यूटी बनती ही है कि मैं आपको इसके बारे में बताने फिर आऊँ। अब मैं चलता हूँ, गुड नाइट। वो फ्लैट से बाहर जाने के लिए दरवाजे की तरफ कदम बढ़ा रहा था। वो थका हुआ ज़रूर था, लेकिन उसने खुद को इससे पहले कभी भी इतना हताश महसूस नहीं किया था। वो सोच रहा था कि उसका अंतर्मन जो महसूस करता है वो हमेशा से सही होता आया है, लेकिन आज मेरे अंतर्मन ने मुझसे छल किया। हालांकि अब भी उसकी छठी इंद्री बार बार उससे ये कह रही थी कि कार्टराइट यहीं कहीं पर है, लेकिन कहाँ और किस हाल में ये उसे सूझ नहीं रहा था। तलाशी के बाद उसका एक मन कह रहा था कि कार्टराइट यहाँ नहीं हो सकता, जबकि दूसरा मन ये महसूस कर रहा था कि वो यहीं कहीं पर है। इन्हीं उलझनों से भरा वो बोझिल कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। तभी उसे लगा कि उसका कलेजा जैसे मुंह में आ गया हो। उसके दिल की धड़कनें एकदम से तेज हो गईं।
सामने महोगनी की लकड़ी से बनी मेज़ पर एक कांसे का गुलदस्ता रखा हुआ था। उसमें लिली के बहुत सारे फूल लगे थे। गुलदस्ते और फूल की छाया के कारण गुलदस्ते के चारों तरफ टेबल पर क्या रखा है ये नजर नहीं आ रहा था। कमरे में रोशनी भी काफी कम थी, लेकिन रोशनी की उस लुका छिपी के बीच भी गुलदस्ते के साए में पड़ी एक चीज पर जैस्पर स्लेन की नजर पड़ ही गई। ये एक तुड़ा मुड़ा ताश का पत्ता था। उसे देखते ही उस अंधेरे से कमरे में भी स्लेन को लगा जैसे बिजली कौंधी है। वो अपनी पीठ पर राजकुमारी और उनकी सेक्रेटरी की चुभती आंखें महसूस कर पा रहा था। इन चुभती आंखों के बीच वो टेबल के पास भला कैसे रुकता, लेकिन वो भी काफ़ी होशियार था। वो गुलदस्ते के पास खड़ा हुआ, दोनों हाथ गुलदस्ते के अगल बगल में रखकर वो जैसे फूल सूंघने के लिए झुका और किसी को पता नहीं चल पाया कि इस बीच उसने टेबल से एक चीज़ उठा ली है। नौकर उसके आगे दरवाज़ा खोलकर अदब से खड़ा था। स्लेन पीछे मुड़ा। उसने एक बार फिर राजकुमारी को सलाम किया और बाहर निकल गया। वो देख चुका था कि उनकी सेक्रेटरी, जो अब तक उसे अपलक घूर रही थी, फिर से किताब पढ़ने की तैयारी शुरू कर रही थी। कुछ ही मिनट बाद जैस्पर स्लेन एक बार फिर से लॉर्ड मैकिंघम की लाइब्रेरी में था। तीनों लोग उसकी बेसब्री से प्रतीक्षा कर रहे थे। क्या हुआ? उसके वहां जाते ही उन्होंने पूछा। मुझे अभी कुछ नहीं पता और ना ही मैं इस मामले पर अभी कुछ कह सकने की हालत में हूँ। ज़रा मुझे सोचने दीजिए और इस बीच आप सब लोग अपने अपने पत्ते गिनिए। इस अजीब से अनुरोध पर सभी लोग हैरानी में पड़ गए, लेकिन टेबल पर पड़े अपने अपने पत्ते उन्होंने गिने और बताया कि वो तेरह तेरह पत्ते हैं। स्लेन ने रॉनी कार्टराइट के पत्ते जो वो फ़ोन की टेबल से उठाकर लाया था उनको दिखाए। वो बारह ही थे। अपनी जेब से मुड़ा तोड़ा पत्ता निकालते हुए उसने कहा, ये रहा रॉनी का तेरहवां पत्ता। ये पत्ता वाकई उसी गड्डी का था जिस गड्डी के बाकी इक्यावन पत्ते थे। स्लेन को घूरते हुए उन्होंने कहा, ये तो हम क्या कह रहे हो, इस सब का मतलब क्या है? स्लेन ने जवाब दिया, जब रॉनी कार्टराइट को फ़ोन सुनने के लिए बुलाया गया था तो वो अपने हिस्से के तेरह पत्ते अपने हाथ में ही ले गया था। बारह पत्ते तो वहीं फ़ोन की बगल में पड़े थे, लेकिन ये तेरहवां पत्ता उसके हाथ में ही फंसा रह गया था जब उसे ज़बरदस्ती राजकुमारी के फ्लैट में ले जाया गया था। ये सुनते ही तीनों व्यक्ति हैरान रह गए। मुंह फाड़े वो ये समझने की कोशिश करने लगे कि आखिर कार्टराइट को नीचे के फ्लैट में ज़बरदस्ती क्यों ले जाया गया होगा। मैकिंघम ने सवाल किया, वो हमें बताए बिना ही राजकुमारी के फ्लैट में क्यों गया और वापस क्यों नहीं लौट रहा है? मार्टिन फेप्स ने भी सवाल किया, तो क्या वो अभी वहीं पर है? स्लेन ने जवाब दिया, अगर वो हवा में घुल ना गया हो या उसके कई टुकड़े करके इधर उधर नहीं कर दिया गया हो तो वो फ्लैट में हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। इसलिए ये बात मैं पूरी निश्चिंतता से कह सकता हूँ कि वो अभी फ्लैट में नहीं है, लेकिन है आसपास ही। बस ये देखना है कि कहाँ पर। जब मैं राजकुमारी के पास पहुँचा तो उन्होंने मेरी बातों पर हैरानी दिखाई, लेकिन अपने एक नौकर के साथ मुझे फ्लैट की तलाशी की इजाज़त दे दी। उनके फ्लैट का चप्पा चप्पा छान मारने के बाद भी मुझे कार्टराइट कहीं नज़र नहीं आया। उन्होंने मुझसे ये भी कहा कि वो कार्टराइट को नहीं जानती। मैं भी निराश होकर लौट रहा था, लेकिन मेरी छठी इंद्री मुझे बार बार कुछ चेतावनी सी दे रही थी। लौटते वक्त मुझे टेबल पर एक तोड़ा मुड़ा पत्ता नजर आया, जिसे मैं चुपके से उठा लाया। ये वही पत्ता है जो कार्टराइट के पास था। मैकिंघम ने दोनों हाथों में अपना सिर पकड़ते हुए कहा, स्लेन, तुम ये जो सब कुछ कह रहे हो हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा। गौरिंग ब्रेट ने कहा, कहीं कार्टराइट खिड़की से तो नहीं कूद गया? लेकिन फिर इसकी वजह भी क्या हो सकती है? स्लेन ने कहा, इस तरह की कोई संभावना नहीं है। वो साठ फुट ऊपर से कूदने वाला इंसान नहीं है। लेकिन हमारा अगला पड़ाव नीचे गली ही है। मैकिंघम ने सवाल किया, क्या तुम्हारे पास ऐसा कहने और सोचने के पीछे कोई थ्योरी भी है? अब तक वो लोग बातें करते करते लिफ्ट के पास पहुंच चुके थे। स्लेन ने जवाब दिया, पूरी थ्योरी तो नहीं, लेकिन मुझे एक अंदाज़ा ज़रूर है। लिफ्ट मैन ने उनसे पूछा, कुछ खबर मिली सर? अभी नहीं। और वो सब लिफ्ट में घुस गए। नीचे पहुंचते ही सार्जेंट ने भी पूछा, कुछ खबर मिली सर? स्लेन ने जवाब दिया, अभी नहीं, लेकिन हम कुछ करने जा रहे हैं, तुम अपनी जगह छोड़कर कहीं मत जाना। अब वो लोग बाहर गली में खड़े थे। बर्फ गिरनी कुछ कम ज़रूर हो गई थी, लेकिन अभी भी काफ़ी ठंड थी। स्लेन ने नीचे से ऊपर की तरफ देखा। ग्राउंड फ्लोर पर हनोवर मॉडल्स लिमिटेड के ऑफिस के काले शीशे चमक रहे थे। उसके ऊपर राजकुमारी के फ्लैट की खिड़कियों के शीशे चमक रहे थे। हालांकि उन पर पर्दे पड़े थे, लेकिन फिर भी उनमें से छनकर थोड़ी सी रोशनी बाहर आ रही थी। उससे ये पता चल रहा था कि फ्लैट में लोग अभी सोए नहीं हैं। स्लेन की पूरी दिलचस्पी राजकुमारी के फ्लैट के ठीक नीचे वाले फ्लैट में थी। उसने सार्जेंट को बुलाया और उससे पूछा कि वो किसका फ्लैट है। सार्जेंट ने बताया कि वो पुरानी चीज़ों, खाल आदि का व्यापार करने वाले किसी माइकल का है। ये माइकल किस तरह का आदमी है? स्लेन ने पूछा। सार्जेंट ने बताया, शायद वो विदेशी आदमी है, हट्टा कट्टा है, दाढ़ी वाला, और कपड़े भी विदेशियों जैसे पहनता है। लेकिन वो तीन साल से यहाँ है और उसके बारे में कभी कोई शिकायत नहीं मिली है। उसके स्टाफ में तीन लोग हैं, दो क्लर्क और एक टाइपिस्ट। स्लेन मुड़कर फिर से बिल्डिंग के मेन गेट पर आ गया। उसने सार्जेंट से कहा, ध्यान रखना, ना कोई अंदर आए ना अंदर से बाहर जाए। फिर वो एक बार फिर से तीसरी मंजिल पर मैकिंघम के फ्लैट में पहुंच गया। उसने मैकिंघम से कहा, मुझे एक टॉर्च दे दो और अगर कोई हथियार है तो वो भी। हाँ, मेरे पास एक रिवॉल्वर है। ये कहते हुए उसने रिवॉल्वर स्लेन को दे दिया। लेकिन जैस्पर, माजरा क्या है? तुम क्या करने जा रहे हो? स्लेन ने जवाब दिया, मैं एक चांस ले रहा हूँ। हो सकता है मैं सफल हो जाऊँ या फिर हो सकता है मेरा ये कदम बेवकूफ़ी भरा साबित हो। लेकिन ट्राई करने में क्या हर्ज है? वैसे मैं कुछ खास नहीं करने जा रहा हूँ। बस माइकल के ऑफिस के बाहर खड़ा होकर ये अंदाज़ा लगाऊंगा कि अंदर कोई आहट या रोशनी तो नहीं है। अगर आप लोग सब मेरे साथ चलना चाहें तो चलें या फिर यहीं पर इंतज़ार करें। लेकिन कोई भी ऐसा नहीं था जो ऊपर फ्लैट में पड़े रहना चाहता। तीनों फौरन ही स्लेन के साथ चलने को उठ खड़े हो गए। चारों खामोशी से नीचे की तरफ सरक लिए। साए साए करती ठंडे हवा के थपेड़ों को सहना मुश्किल लग रहा था। फिर भी वो फर्स्ट फ्लोर पर बने माइकल एंड सन के ऑफिस के दरवाजे पर बेहद खामोशी से पहुंच गए। स्लेन घुटनों के बल बैठ गया और उसने दरवाजे से कान लगा दिए। फिर वो फर्श पर लेट गया और कान लगाकर आहट लेने लगा। ये चार पाँच मिनट उनको ऐसे लगे जैसे पता नहीं कितने घंटे बीत गए हों। भीषण ठंड में भी चारों के बदन से पसीना चू रहा था। स्लेन ने फुसफुसाकर कहा, चलो अब नीचे चलते हैं। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। सार्जेंट नीचे अपनी सीट पर चाक चौबंद मौजूद था। लिफ्टमैन भी अपनी जगह पर था। स्लेन ने कहा, सार्जेंट, ऊपर कुछ प्रॉब्लम है। तुम ज़रा मेरी ये रिवॉल्वर संभालो, मैं एक फ़ोन करके आता हूँ। सार्जेंट ने कहा, मेरे पास अपनी गन है सर, आप चिंता मत कीजिए, मैं किसी को ना तो यहाँ आने दूंगा ना ही जाने दूंगा। तब ठीक है, मैं स्कॉटलैंड यार्ड फ़ोन करने जा रहा हूँ। वो बाहर निकलने के लिए आगे बढ़ा ही था कि अचानक लिफ्ट की घंटी बजने से सब चौंक गए। रात के इस वक्त ऊपर से नीचे कौन आ सकता है? स्लेन ने हैरानी से कहा। कुछ सेकंड में ही लिफ्ट नीचे आ गई। लिफ्ट में राजकुमारी मैटजीविल की सेक्रेटरी एना थी। उसने एक मोटा कोट पहन रखा था और छाता लगा रखा था। साथ में एक कुत्ता भी था। स्लेन ने उसका रास्ता रोकते हुए कहा, माफ़ कीजिएगा मैडम, अगर एक दिन आप कुत्ते को बाहर नहीं ले जाएंगी तो कोई आफत नहीं आ जाएगी। वो पहले भी बाहर घूमने जा चुका है। जा चुका है या नहीं? एना ने तीखी आवाज़ में जवाब दिया, ये सौ बार बाहर जाएगा और मैं भी जाऊंगी। आपकी वजह से हमें पहले ही देर हो चुकी है। अब हट जाइए बीच में से। उसने स्लेन को धकेल कर बाहर निकलना चाहा, लेकिन स्लेन ने मजबूती से उसका रास्ता रोक लिया। उसने कहा, कुत्ते की सहूलियत से ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि ये पता लगाया जाए कि यहाँ से जो आदमी गायब हुआ है वो कहाँ गया। जब वो मिल जाएगा तभी यहाँ से कोई आया जा सकेगा। ये सुनकर एना की आंखों में जहरीली चमक आ गई, लेकिन स्लेन ने उसे छोड़ा नहीं और सार्जेंट से उसे रोके रखने के लिए कहा। एना ने मुंह खोलने की कोशिश की, लेकिन सार्जेंट ने उसे पीछे धकेल दिया। सार्जेंट ने ऑफिस के बगल में ही स्थित एक दूसरे ऑफिस का बाहर वाला कमरा खोल दिया था। वहां से स्लेन ने यार्ड में फ़ोन मिलाया। लाइन पर ऑपरेटर के आते ही उसने कहा, मैं सर जैस्पर स्लेन बोल रहा हूँ। क्या इंस्पेक्टर सिम्पसन हैं? अच्छा, अभी डेप्टफोर्ड से आए हैं। उनसे कहिए कि ये काम बहुत ज़रूरी है। वो फ़ौरन कनिंघम मैंशन पहुँचे। हो सके तो अपने साथ चार पांच आदमी भी लेकर आएँ और उनसे कहिए कि जितनी जल्दी हो सके वो यहाँ पहुँच जाएं।
जब वो फ़ोन करके वापस लौटा तो उसने देखा कि एना अब भी संघर्ष कर रही थी। स्लेन ने उससे कड़े स्वर में कहा, ये करके तुम खुद को ही नुकसान पहुंचाओगी। वैसे जो भी था, तुम्हारा खेल अब खत्म हो चुका है। ये बताओ कि कार्टराइट कहाँ है? लेकिन एना ने कोई जवाब नहीं दिया। तनाव से भरे करीब 45 मिनट बीतने के बाद कुछ कारें वहाँ पहुँची। सिम्पसन चार कांस्टेबल्स के साथ वहाँ आ चुका था। उसने अंदर आते ही स्लेन से कहा, हमें कुछ दिनों से इस माइकल एंड सन के बारे में कई शिकायतें मिल रही थीं। तुमने कहाँ बताया था ये फ़र्स्ट फ्लोर पर है ना? हाँ, वहीं पर है। फिर स्लेन ने सार्जेंट से कहा, उस कंपनी की दूसरी चाबी इनको दे दो और अगर चाहो तो अब एना को जाने दो। पहली मंजिल पर पहुँचते ही इंस्पेक्टर ने कहा, अगर और लोग यहाँ से जाना चाहें तो चले जाएँ, क्योंकि यहाँ गोली भी चल सकती है। लेकिन कोई भी वहाँ से हिलने को राज़ी नहीं था। इस बीच सार्जेंट ने दूसरी चाबी से दरवाज़ा खोल दिया और तुरंत ही स्विच बोर्ड पर लगे स्विच को ऑन कर दिया। बिजली जलते ही वहाँ पहुँचे लोगों ने खुद को एक शोरूम में पाया। इसमें कट ग्लास की कुछ बेहतरीन कलाकृतियाँ थीं। कुछ फर्की खालें दीवारों से लटक रही थीं। कमरे की बिजली जलते ही ऑफ़िस के पीछे की तरफ़ से एक बिजली सी चमकी और फिर गायब हो गई। स्लेन ने कहा, सिम्पसन, दो लोगों को पीछे की तरफ़ भेजो। वहाँ भी एक दरवाज़ा है जो पिछले जीने की तरफ़ जाता है। ये लोग वहाँ से भाग सकते हैं। ये सुनते ही सिम्पसन ने दो आदमी पीछे की तरफ़ दौड़ा दिए। उसके बाद बाहर के कमरे से लगे कमरे का दरवाज़ा सिम्पसन ने दबाया। ये बंद था, लेकिन एक बार फिर से सार्जेंट काम आया। पता नहीं कहाँ से वो एक चाबियों का गुच्छा ले आया था, जिसकी एक चाबी से ये दरवाज़ा भी खुल गया। इन लोगों ने सावधानी से कमरे में कदम रखा। कमरा खाली था, लेकिन कमरे में एक कुर्सी पर रस्सी से बुरी तरह से बंधा हुआ रॉनी कार्टराइट बैठा था और छत से रस्सी की बुनी एक खूबसूरत सीढ़ी लटक रही थी। कुछ ही सेकंड में कार्टराइट को उसके बंधनों से आज़ाद कर दिया गया। छूटते ही उसने कहा, राजकुमारी के किचन में एक गुप्त दरवाज़ा है। उनका बावर्ची मुझे वहाँ ले गया था। वो माइकल के साथ एक मिनट पहले ही ऊपर गया है। जल्दी करो, नहीं तो सब पीछे के दरवाजे से भाग निकलेंगे। स्लेन ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, चिंता मत करो, हमारे आदमी उनके पीछे हैं और अब उन्हें पकड़े जाने से कोई नहीं रोक पाएगा। अगली शाम जैस्पर स्लेन एक कैबिनेट मंत्री के घर पर निमंत्रित था। मेज़बान ने उससे कहा, सर जैस्पर, कल रात आपने देश की जो सेवा की है, उसके लिए आपका धन्यवाद देने के लिए हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। मैं ये भी कहूँगा कि हमारे सभी आदमी गलत पटरी पर थे। हमें इस गिरोह के होने के बारे में शक तो था, लेकिन हम उससे राजकुमारी मेटजीविल को जोड़कर कभी नहीं देख पाए। ऊपर से तो ऐसा लगता था कि राजकुमारी अपने देश में हो रहे जुल्मों से बचकर यहाँ भागकर आई हैं, लेकिन असल में वो हर हफ़्ते यहाँ से कीमती सूचनाएँ बाहर भेज रही थीं। और आखिरी सूचना जो उनको चाहिए थी, वो क्या थी, ये तुमको रॉनी कार्टराइट बताएगा। उसने अभी तक ये बात बताई है या नहीं? स्लेन ने जवाब दिया, अभी पूरी तरह तो नहीं। मंत्री महोदय ने आगे कहा, आखिर मामला ये है कि लाखों पाउंड की कीमत के रूसी सोने से भरा एक समुद्री जहाज़ यहाँ पहुँचने वाला है। ब्रिटिश सरकार का उस सोने को लेकर क्या रुख है, ये जानने के लिए उनके एम्बेसडर भी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सरकार के फैसले का सिर्फ चंद ही लोगों को पता है, जिनमें से कार्टराइट भी एक है। कार्टराइट को पकड़ने के लिए उन्होंने राजनयिक क्षेत्र में आजमाया गया कोडवर्ड इस्तेमाल किया। इसके बाद कार्टराइट ने बताया, उन्होंने मुझे मैकिंघम के फ्लैट में फ़ोन किया। फ़ोन पर जब ये कोडवर्ड कहा गया, अभी ज़रूरत है, तो उसे सुनते ही मैं संदेशवाहक से मिलने के लिए निचली मंजिल पर राजकुमारी के फ्लैट में पहुँच गया। उसके बाद मैंने खुद को राजकुमारी के फ्लैट के ठीक नीचे वाले फ्लैट के उस कमरे में पाया जहाँ से आप लोगों ने मुझे छुड़ाया है। उन्होंने मुझसे हाथापाई की और बांध कर किचन से नीचे पहुंचा दिया। किचन के फर्श पर बड़े बड़े कलात्मक पत्थर लगे हुए हैं। उनमें से एक पत्थर मैन होल के ढक्कन की तरह ऊपर उठ जाता है, लेकिन उसे ऊपर से देखने पर यह पता नहीं चलता। उसी से वो सीढ़ी लटकी हुई थी जो आपने देखी थी। माइकल इनका एजेंट था और किचन के इसी गुप्त रास्ते के ज़रिए भी ये लोग संपर्क रखते थे। वहाँ कमरे में एक घंटे तक ये लोग मेरे ऊपर बंदूक ताने मुझसे पूछते रहे कि सरकार का क्या फैसला है। आप लोग जब वहाँ पहुँचे उससे पहले वो कुछ और कोशिश करने के बारे में सोच रहे थे। शायद उनका मुझे गोली मार देने का इरादा था। स्लेन ने पूछा, और राजकुमारी का क्या हुआ? मंत्री महोदय ने बताया, राजनैतिक हालातों के चलते उन्हें पकड़ा तो नहीं गया है, लेकिन आज सुबह वो साउथ फ्रांस चली गई हैं, यहाँ फिर कभी ना लौटने के लिए। उनके नौकर ग्रैबलिंग सहित माइकल को भी देश निकाला दे दिया गया है। वैसे अफसोस की बात यह है कि राजनयिक संबंधों पर इस बात का असर ना पड़े, इसलिए इस मामले को जनता के सामने नहीं आने दिया जाएगा और तुमको इस केस को हल करने के लिए प्रेस की शाबाशी कभी नहीं मिल सकेगी। स्लेन मुस्कुराकर चुप हो गया। रॉनी कार्टराइट ने अपना आखिरी सवाल किया, लेकिन मैं वहाँ पर हूँ, इसका पता आपको चला कैसे? स्लेन मुस्कुराया और बोला, तुम्हारे तेरहवें पत्ते से। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय ज़रूर शेयर करें और अगर कहानी अच्छी लगी तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा।